दोस्तों नमस्कार, मेरे साथ खड़े हैं श्रीमान देव मेनारिया। देव मेनारिया अपने आगे मेहता भी लगाते हैं। देव मेनारिया अपने मेनार गांव के हैं, मेवाड़ के हैं। देव मेनारिया को एक्टिंग का बहुत शौक है, जैसा कि इन्होंने बताया, और एक्टिंग का शौक है जब ही चौपाल एक चौपाल एक नुक्कड़ की नामक सीरियल आ रहा जस्ट, जो पूरे हिंदुस्तान में प्रसारित होगा।
नुक्कड़ की
देव जी, सबसे पहले तो आपका हमारे Mewar channel के स्टूडियो में Welcome, स्वागत।
जी। Thank you so
कारण कि हम खुद टीवी बताते हैं पूरे उदयपुर को सब लोग बताते हैं, चैनल्स हैं और लेकिन आप उस चैनल्स के कलाकार हैं तो ये बड़ी हमारे लिए खुशी की बात है कि मेरा मेवाड़ चैनल हो गया, आप मेवाड़ यानी कि मेनार से हो गए और सीरियल बना रहे हैं।
जी, जी।
इनके ठीक पास में खड़े हुए हैं ज्योति जी श्रीमाली, वे अपना परिचय बाद में देंगे। देव जी, सबसे पहले तो आप अपने इस सीरियल के बारे में बताइए कि ये सीरियल कब से स्टार्ट हुआ, कौन इसके डायरेक्टर हैं और कौन-कौन से चैनल पर चलेगा।
जी जी, मेरा सीरियल सत्ताईस मई से स्टार्ट हो रहा है, आ, हर रविवार ग्यारह बजे, और नाम है चौपाल एक नुक्कड़ की, चौपाल एक नुक्कड़ की। और मैं इसमें मुख्य किरदार निभा रहा हूँ, एज ए लीड मैं इसमें काम कर रहा हूँ, जिसमें मेरा कैरेक्टर नेम है अभिषेक। और इस शो के डायरेक्टर है उवैस खान, और साथ ही इसमें कैरेक्टर में कर रहे हैं रंजीत, जो काफ़ी फिल्मों में आ चुके हैं, और साथ में कॉमेडियन सुनील पाल भी जो है इसमें अंदर कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। और स्टोरी बेस इसका एक ऐसा है कि जिसमें यूपी का एक पिछड़ा हुआ गांव है बरेली, जो काफ़ी पिछड़ा हुआ है, जिसके अंदर न शिक्षा है, न खेती बाड़ी के बारे में लोगों को कुछ पता है, ना मतलब किसी चीज़ का कुछ पता नहीं है। मैं उसी गांव से उसमें बिलोंग करता हूँ, तो मैं स्कूलिंग करके पढ़ाई करने के लिए शहर चला जाता हूँ। कुछ सालों बाद पढ़ाई मैं कृषि विज्ञान में पीएचडी करके वापस गांव लौटता हूँ। तो मेरा एक गांव आने का एक ही मकसद होता है कि मैं अपने गांव को एक ज़्यादा से ज़्यादा हाईलाइट करूँ, वहाँ के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दूँ, शिक्षा के बारे में दूँ, कृषि के बारे में दूँ, और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उसके बाद में स्वच्छता के लिए ज़्यादा इसको हाईलाइट किया गया है। तो स्टोरी बेस बहुत अच्छा है, लव है, ड्रामा है, मस्ती है, और हर तरह का इसके अंदर दिया गया है। तो I hope कि आप सभी मेवाड़ वासियों के ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा लगेगा, और मैं यही चाहूँगा कि आप ये सीरियल ज़्यादा से ज़्यादा देखें, मुझे सपोर्ट करें, और ताकि मैं अपने मेवाड़ का नाम पूरे इंडिया में नहीं पूरे वर्ल्ड में रोशन कर सकूं।
देव जी, देव मेनारिया, हाँ, मुझे बताइए कि आप जो डायलॉग हैं
जी,
इसमें एक कलाकार हो, जैसे आप कलाकार हैं, तो इसमें डायलॉग डिलीवरी कैसे होती है, और क्या आपने कहीं एक्टिंग का कोर्स किया है, या डायलॉग जो बोलते हैं उसमें क्या-क्या मतलब ज़रूरी है किसी कलाकार में? मान लो उसका चेहरा अच्छा होना चाहिए, आवाज़ अच्छी होनी चाहिए, या डायलॉग डिलीवरी अच्छी होनी चाहिए, क्या महत्वपूर्ण है इन सब चीज़ों में?
जी, उस पर ऐसा है कि जो स्टोरी होती है उसमें अपना जो जो कैरेक्टर है जैसे उसमें फिट होना चाहिए। जैसे मैं एक शहरी लुक दिया उसमें मेरा कि मैं गांव से पिछड़ा हुआ बचपन से चला जाता हूँ तो उसमें कोई लुक नहीं था। जब मैं वापस जब लौट के आता हूँ तो मुझे एज ए मॉडर्न लुक दिया उसके अंदर कि जब मैं एक अच्छा स्टाइलिश हूँ उसके अंदर, और बोलने का भी मुझे तमीज़ है, जैसे कौन से लोगों से कैसे बात करना है, कैसे उनको समझाना है, जो नए शिक्षित नहीं है उनसे कैसे बात करना है, जो शिक्षित है उन, उनको उनसे कैसे बात करना है। तो हर तरह का अलग अलग एक टाइप दिया गया है।
चलो, बहुत बहुत शुभकामनाएं कि हमारे एक मेवाड़ का यानी कि मेनार का देव मेनारिया बॉम्बे पहुंचा और वहाँ सीरियलों में काम करता है। हालांकि मैं, हम सभी उदयपुर के लोग ऐसे जितने भी लोग हैं जानते हैं कि सीरियल में जाना कोई छोटी मोटी बात नहीं है, बहुत कठिन काम है। एक्टिंग करना, सीरियल में भाग लेना, उसका हाँ, आप बताइए ज्योति जी श्रीमाली, आप इनसे क्या जुड़े हुए हैं और क्या विशेष?
मैं इनसे पिछले तीन सालों से जुड़ी हुई हूँ। मैंने यूनिवर्सिटी का इलेक्शन फाइट किया था, तब इतने हेल्पिंग है कि उन्होंने मुझे तीन साल पहले खुद से मैसेज करके बोला था कि आपको हमारे लायक कोई भी कार्य सेवा चाहिए तो आप बोल सकते हैं। बस उस दिन से मेरे को लग गया था कि जब अपने मेवाड़ में ऐसा नगीना है तो अपने को सबको एकजुट होके इनकी मदद में लग जाना चाहिए और इनका जितना हो सके कोशिश करनी चाहिए कि इनका साथ देवें। और सबसे बड़ी गर्व की बात यह है अपने लिए कि इन्होंने कल एक घोषणा करी है कि मेवाड़ के कोई भी लोग, जो कोई भी लड़का लड़की जो भी मॉडलिंग करना चाहे या सीरियल में इनके साथ जुड़ना चाहते हैं तो वो डायरेक्टली इन्होंने घोषणा करी है कि मेरे से जुड़ सकते हैं। और सबसे अच्छी बात अपने लिए है कि अपने को कोई रास्ता नहीं ढूंढना पड़ेगा, डायरेक्टली अपने यहाँ से अगर देव मेनारिया हैं तो अपन उनसे कांटेक्ट करके और आगे बढ़ सकते हैं। तो
आप भी अपना परिचय देके कुछ बोलना चाहें तो। नहीं नहीं, पास में आके बोल तो दो परिचय। मैं मैं
कैसा लग रहा है, क्या है सपोर्ट?
मैं शिवानी श्रीमाली इनका सीरियल में सपोर्ट करूँगी। इनको हो सकेगा जितना जितना हो सकेगा उतना सपोर्ट करूँगी। Thank you.
ठीक है, और भी कुछ बोलना चाहे तो आप।
मैं जिस गांव से बिलोंग करता हूँ, मेहता मेहतागढ़ मेनार जो कहलाता है, पक्षी विहार गांव है। वो काफ़ी बाहर से घूमने लोग आते हैं वहाँ पे, बहुत ही अच्छा पैलेस है। और मैं जो मेवाड़ में जो लोग नहीं जानते तो मैं उनको बताना चाहूँगा कि आप एक बार ज़रूर वहाँ पे आइए और देखिए हमारा गांव को। और बाकी
गांव की बात कर लेते हैं, चलो
जी।
देखो, देव जी मेहता ने गांव की बात की है, गांव इनका मेनार है। मेनार के आजकल अखबारों में बहुत सारी जो कटिंग आ रही है मतलब न्यूज़ आ रही है अखबारों में कि मेनार के तालाब में विदेशी पक्षी आते हैं, ये बात है ना।
जी जी।
तो आपका वो तालाब है, लेकिन यार वो तालाब तो मुझे लग रहा है बहुत सारा उसमें कब्जा हो गया, बहुत सी मिट्टी भरी हुई है, पानी टिकता ही नहीं है, ये क्या कारण है?
नहीं।
जो वही जो हाईवे के पास वाले तालाब की बात कर रहे हो, तो उसमें क्या विकास हो सकता है?
जी जी, उसी में है।
क्योंकि आज भी मैंने मेनार गांव के जो न्यूज़ पढ़ी ना, तो उसमें कहा कि कई लोग श्रम, युवा श्रमदान करेंगे और पंचायत वाले उस तालाब की मिट्टी निकालेंगे, तो उसमें क्या है कुछ?
जी, अभी रोड का काम चालू है, शायद उसमें उसका उपयोग हो रहा है, तो उससे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा मीनार को कि जो पानी जो निकल जाता है जैसे, तो उसमें अभी जो मीनार का जो माल है जिससे पानी वहाँ से पूरा उसको जो एक साइड ड्रॉ करके उसको गांव में लाया जा रहा है जैसे, तो उससे जो मिट्टी निकालेंगे तो जो काफ़ी गहराई हो जाएगी, तो शायद वो पानी साल दो साल तीन साल तक उसमें अंदर रहेगा।
हम्म। हाँ देखो, जैसे अभी इन्होंने कहा कि मेनार का माल, माल का मतलब रुपए पैसे से नहीं होता है। माल जो गाँव में कहते हैं, जो एक बहुत बड़ा लंबा चौड़ा मैदान होता है, तालाब का पेटा होता है, जिसमें से कई सारी फसलें पैदा होती है, यानी कि वही माल ही है कि यहाँ माल ज़्यादा पैदा हो रहा है, तो उसको गाँव के अंदर माल कहा जाता है। उसको मेवाड़ी में माल कहा, माल ही कहते हैं उसको, मेवाड़ी में माल कहते हैं कि जहाँ उसके कई सारी मतलब जैसे तिल्ली की खेती होती है, बाजरे की खेती तो होती है, गेहूं की खेती होती है।
मा, माले कहते हैं, हाँ। मतलब माल में एक ऐसी खेती होती है जिसको बो के छोड़ दो, उसके बाद में जब चाहिए तब जाने का उसको, मतलब एक ऐसी खेती जैसे अजवाइन हो गया, अजवाइन हो गया जैसे, तो उसको जो रोजड़े होते हैं, जो नील गाय बोलते हैं जिसको, तो उससे उसको नुकसान नहीं होता है।
हम्म हम्म
जैसे ज्वार हो गए जैसे, तो उसको खाने के लिए अपन पशुओं पशुओं के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे भैंस के लिए, गाय के लिए, तो वो चारा के यूज़ में वहाँ से यूज़ हो सकता है जैसे, तो वो सब चीज़ें वहाँ से अब
मतलब कुल मिलाकर आजकल के लोग कहते हैं कि तेरे पास कितना माल है, कितना रुपया है, माल रुपए को कहते हैं। लेकिन हमारे मेवाड़ में मतलब बरसों से 400-500 साल से जिसको कहते हैं कि माल, माल का मतलब बहुत लंबी चौड़ी ज़मीन, तालाब पेटे की ज़मीन, उसको माल कहा जाता है।
जी जी उसको माल
और मेनार गांव के ये नवयुवक उस तालाब को और इनके साथ जो भी आजकल तो क्या है कि पंचायतें बहुत तेज़ होती है, मेनार में भी पंचायत है, वहाँ के पंच सरपंच एमएलए सब काम कर रहे हैं। और जैसा कि ये बता रहे हैं कि मेनार का तालाब बहुत बढ़िया होगा, कारण के सिक्स लेन निकल रहा है, सिक्स लेन में मिट्टी की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो मिट्टी का जो लेन वाला ठेकेदार है रोड का, वो सारी तालाब की मिट्टी निकाल के वहाँ डाल रहा है।
हाँ, वहाँ निकाल के अगर वहाँ डालेंगे तो अपने को ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा एक तरह का।
तो आप जाके ये बात करोगे क्या वहाँ?
जी मैं बिल्कुल बोलूँगा, गांव के सरपंच से मैं ज़रूर बात करूँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको, बहुत बहुत एक बार thank you very much कि आपको बधाई आपका मतलब
जी thank you, thank you so much. और मैं चाहूँगा कि मेरा गांव, मेरे आसपास के जो गांव, मेरे जो सभी गांव है जैसे, और पूरा समाज है, चम्माली श्रेणी, चौबीस श्रेणी और मेनार समाज तो है ही जैसे, तो मैं आशा करता हूँ कि आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि मैं अपने समाज का नाम और अपने मेवाड़ का नाम ज़्यादा से ज़्यादा रोशन कर सकूँ।
हम्म, हम्म। बिल्कुल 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 साहब, बिल्कुल।
पूरा ब्राह्मण समाज से, पूरे ब्राह्मण समाज से ही है।
मेनारे ब्राह्मण तो बहुत ज़्यादा फेमस है साहब, पूरा चीरवा मेनार मेनारे ब्राह्मणों से भरा हुआ है पूरा ये है। और मेनारे ब्राह्मण ब्राह्मणों ने तो मतलब जो जब मुगलों से आक्रमण हुआ था तो मुगल सेना को भी धराशायी कर दिया था, ऐसा महाड़ मेवाड़ में इतिहास है।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद, thank you sir, thank you. ला भी चाय पिला बढ़िया। जय हिंद, जय मेवाड़। प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.